तो hello everyone, this is Kushal Agarwal, welcome back to new video यार। और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Straight Line के जो मैंने नोट्स पहले दिए थे ना यार, उसका एक दो लोगों ने मेरे से यार लाइव में भी बोला था, कल मैं लाइव आया था तो उन्होंने मेरे से बोला था कि भैया उसके नोट्स मतलब मेरे को समझ नहीं आ रहे, तो एक बार आप थोड़ा सा एक्सप्लेन करके डाल दो। और आज यार Telegram पे भी एक बंदे ने मेरे से बोला यार, मेरे को लगा चलो डाल देता हूँ यार, मैं थोड़ा फ्री भी था अभी तो मैंने डालने की सोच दी इसलिए, ठीक है। तो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ लाइन बाई लाइन थोड़ा, तो जिससे आपको पढ़ने में आसानी हो जाएगी। तो यार देखो, पहले पॉइंट तो यार तुम समझ ही गए हो सेंट्रोइड ऑफ ट्रायंगल, ये तो यार बहुत बेसिक है, टेंथ में भी पढ़ा होगा तुम लोगों ने। मतलब एक ट्रायंगल के तीन पॉइंट होते हैं, X one Y one, X two Y two और एक्स थ्री वाई थ्री। तो उससे अपन सेंट्रोइड लिख लेते हैं, तीनों का एक्स कोऑर्डिनेट का सम बाई थ्री, फिर तीनों का वाई कोऑर्डिनेट बाई थ्री, तो ये तो आता ही होगा सेंट्रोइड। और ये दो चार पॉइंट लिख रखे हैं मैंने, जैसे कि मतलब मान लो तुम्हारा जो ट्रायंगल है ना, तो उसके तीनों साइड के जो मिड पॉइंट होंगे उनसे जुड़ने वाला जो ट्रायंगल होगा उसका भी सेंट्रोइड वही होगा जो ट्रायंगल एबीसी का था। मतलब जो ट्रायंगल एबीसी का था वही ट्रायंगल डीईएफ का होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना इस चीज़ को। और मीडियन जो होता है ट्रायंगल का हमेशा दो पार्ट में डिवाइड करता है और मीडियन से ही सेंट्रोइड पास होता है अपना, ठीक है। और सेंट्रोइड डिवाइड करता है ट्रायंगल को थ्री पार्ट्स में, ठीक है, ये भी याद रखना। अब इन सेंटर पे आ गए, इन सेंटर यार सीधा सा फॉर्मूला होता है, इन सेंटर का याद रख लेना। कुछ भी देखो, जैसे ए पॉइंट है यहाँ पर एक्स वन वाई वन, यहाँ पर है X two Y two B और सी है एक्स थ्री वाई थ्री। अब ये ए के सामने वाली जो साइड है ना उसका ए है, बी के सामने वाली साइड है उसका लेंथ बी है और सी के सामने वाली लाइन सी है। तो अब तुम्हें क्या करना है ना, यहाँ पर जैसे एक्स वन लिखा था तो अब एक्स कोऑर्डिनेट लिखने के लिए सेंट वो इन सेंटर का, तो आपको क्या करना है direct X one into A, X two into B, X three into C, मतलब इस वाला कोऑर्डिनेट के सामने वाला लेंथ, इस कोऑर्डिनेट के सामने वाला लेंथ और इस कोऑर्डिनेट के सामने वाला लेंथ का मल्टीप्लिकेशन डिवाइड बाय तीनों साइड का सम लेंथ का। ऐसी तुम वाई निकालना, सेम देखो बस Y one Y two Y three हो गए, यहाँ पर X one X two X three था, तो ऐसे तुम इन सेंटर निकाल लोगे। अब यार एक इंपॉर्टेंट लाइन आ गई स्लोप ऑफ लाइन। तो स्लोप ऑफ लाइन तो तुम्हें पता ही होगा कि एक टेन थीटा होता है। टेन थीटा क्या, उसमें थीटा जो होता है ना वो जीरो से पाई के बीच में होता है और हमेशा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लेते हैं एक्स एक्सिस से। और स्लोप कोई भी लाइन ऐसे मतलब स्लोप नहीं पता तुम लोगों को, ऐसे स्लोप जो होती है मतलब ऐसे तुम कभी कोई घाटी वगैरह चढ़ रहे होते हो तो स्लोप आती है एक, उसको स्लोप बोलते हैं, मतलब एक थोड़ी inclined angle, inclined X axis से ऐसे मान सकते हो, इसमें दिया है। और स्लोप ऑफ लाइन यही दिया हुआ है, वही सब लिखा हुआ है मैंने यहाँ पर। ऐसे स्लोप लिखने का तरीका यही होता है कि जैसे मान लो दो पॉइंट दिए हुए हैं तो मैं प्लेन में X two X one Y one और एक्स टू वाई टू, तो है ना जो स्लोप होगी वो होगा Y two minus Y one upon X two minus X one, और वही टेन थीटा के इक्वल होगा। और ये तभी क्योंकि दो पॉइंट को जोड़ने वाली हमेशा Straight Line ही होगी ना एक, अगर तुम Straight Line देख रहे हो तो।
Angle between the straight line, तो angle between the straight line के लिए एक सीधा सा फॉर्मूला है यार, ये फॉर्मूला रट लेना, tan theta equal M two minus M one upon one plus M one M two. और यार यहाँ पर मैंने एक केस लिख रखा है, अगर M one plus M two zero है और theta one plus theta two equal to pi है, then tan theta plus tan theta equal to zero होगा, ठीक है। ये याद रख लेना, ये तीन पॉइंट बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैंने अलग से लिखे थे बाद में जब मेरे को एक दो क्वेश्चन में यूज़ आए थे ना, ये जब लिखे थे मैंने। तो M one plus M two equal zero and line intersect in X axis, तो ये चीज़ याद रख लेना, X axis is the angle bisector between the lines. तो ये है जैसे कि M one plus M two का जीरो है तुम्हारा, तो लाइन है ना इंटरसेक्ट करेगा एक्स एक्सिस पे, और एक्स एक्सिस का जो होगा ना एंगल बाइसेक्टर होगा वो लाइन का, एक्स एक्सिस जो होगी ना एंगल बाइसेक्टर, जैसे मैंने फिगर की तरह बताया है इसमें, देखो ये एक्स एक्सिस जो है ना उसमें ट्रायंगल मतलब बाइसेक्ट कर रही है, तो मतलब वो हो जाएगी ना एंगल बाइसेक्टर हो जाएगा ना वो जो दो लाइन का है। और ऐसे ही मैंने थर्ड पॉइंट लिखा रखा है, M one plus M two zero intersect origin and X axis Y axis both are angle bisectors. तो एक्स एक्सिस वाई एक्सिस दोनों एंगल बाइसेक्टर हो जाते हैं उस केस में। जैसे मान लो तुम्हारी दो लाइन थी ना, जैसे मैंने यहाँ लाइन कुछ ले रखी है, यहाँ पर लाइन एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस है, तो बस यही है। हाँ, तो condition for two lines to be parallel के लिए कंडीशन होती है M one equal to M two. जब दो लाइन का स्लोप इक्वल हो जाएगा तो पैरेलल ही तो हो जाएगी ना लाइन। और ऐसी अगर तुम्हारी परपेंडिकुलर होगी तो M one into M one into M two minus one हो जाता है। तुम करके देख लेना यार, जब परपेंडिकुलर लोगे ना तो ये कंडीशन आती है M one M two into M one M two equal to minus one. ऐसे ही कोलिनियर के लिए, कोलिनियर के लिए क्या होगा, जब मैं मान लो तुम्हारी तीन स्लोप हैं, तो अगर तीनों तीन पॉइंट ले लो कोलिनियर और फिर तीनों का सम निकालना उस वाले फॉर्मूले से, M equal to Y two minus Y one upon X two minus X one से, देखना तीनों इक्वल आएंगे। तीन पॉइंट मान लो ए बी सी कोई से भी एक लाइन पे, वाई इक्वल टू एक्स पे मान के देख लो, हो जाएगा, इक्वल दिख जाएंगे, कोलिनियर कंडीशन आ जाएगी। Passing through the point alpha beta and which is parallel to X axis. ये मैंने कुछ डिफरेंट फॉर्म लिख रखे हैं, ये वैसे इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बट देख लो यार। जैसे यही है कि एक्स एक्सिस के पैरेलल होगा तो वाई इक्वल टू बीटा हो जाता है, वाई एक्सिस के पैरेलल होगा तो एक्स इक्वल टू अल्फा हो जाता है। ये सब कॉमन चीज़ें हैं बहुत। और जैसे ऑरिजिन से पास हो रहा है तो Y equal to M X हो जाएगा, एम उसकी स्लोप हो जाएगी। स्लोप पॉइंट फॉर्म में लिख दिया है मैंने। जैसे यहाँ पर ओरिजिन से पास हो रहा तो y equal to M X, यहाँ पर क्या होगा वाई माइनस वाई वन हो जाएगा और एक्स के यहाँ एक्स माइनस एक्स वन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर वाई वन और एक्स वन जीरो थे, यहाँ पर ओरिजिन था क्योंकि, तो यहाँ पर एक्स वन और वाई वन और आ गए, तो बस यहाँ पर मैंने स्लोप पॉइंट फॉर्म में लिख दिया दो लाइन की वजह से। और अगर तुम्हें दो पॉइंट दिए हुए तो मैं लाइन की इक्वेशन लिखना तो आ ही जाएगी। दो पॉइंट दिए, स्लोप लिख लो वाले फॉर्मूले से, y two minus y one upon x two minus x one, और इसके ज़्यादा ये फॉर्म था ना y minus y one equals to M times x minus x one, M तुम्हें मिल ही गया, और एक्स वन वाई वन कोई भी ले लो इन दोनों में से जो भी होगी, एक एक पॉइंट लेना है अपन को, इसमें दो दिए हुए अपने पास, तो तो ऐसे लिख देते हैं। मैंने यहाँ लिख दिया ऐसे जनरल फॉर्म में, तुम देख सकते हो। स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म यार डायरेक्ट लिख सकते हो y equal to M x plus c. कैसे लिखोगे, यहाँ पर जो वाई इंटरसेप्ट आएगा वही सी होगा तुम्हारा, जैसे मैंने यहाँ लिख रखा है वाई इंटरसेप्ट सी होगा और एम जो है उसकी स्लोप होगी और उससे हो जाएगा। और इंटरसेप्ट फॉर्म यार तुम्हें पता ही है x upon a plus y upon b equal to one. जब है ना कोई भी लाइन है अगर एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट दिया हुआ है तो डायरेक्ट फॉर्म होता है x upon a plus y upon b equal to one.
तो ये रट लेना भाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट आता है काम, तुम छोटी छोटी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं आई टी की प्रिपरेशन में। Slope of line which is equally inclined to both the axis will, हाँ ये ये याद कर लेना, अगर इक्वली इंक्लाइंड है तो प्लस माइनस वन ही होगी ना, फोर्टी फाइव डिग्री एंगल ही होगा ना, या वन थर्टी फाइव ले लोगे तो प्लस माइनस वन हो जाता है, इसलिए नॉर्मल फॉर्म। जैसे थर्टी फाइव, थर्टी, फोर्टी फाइव के लिए एग्जांपल देता हूँ, जैसे मान लो एक ऐसे ही था, ऊपर लेके देखते हैं, हाँ ये था मान लो, ये फोर्टी फाइव डिग्री एंगल पे था मान लो ये, ठीक है, तो ये थर्टी फाइव डिग्री पे करता था, इसकी स्लोप कितनी है वन, तो ये यहाँ पर भी फोर्टी फाइव है और यहाँ भी फोर्टी फाइव है, तो दोनों जगह फोर्टी फाइव है, इसका मतलब कि दोनों से इक्वली इंक्लाइंड है। अब मान लो वन थर्टी फाइव होता, यहाँ लो ये होती लाइन, अब ये होती है ऐसे वाली ऐसे, तो यहाँ वन, ये पूरे एंगल वन थर्टी फाइव होता है, ये पूरा, ये पूरा यहाँ तक, तो वन थर्टी फाइव हो जाता, तो यहाँ पर ये कितना हो जाता फोर्टी फाइव, और ये भी forty five, one eighty minus one thirty five से, तो फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव ये भी इक्वली इंक्लाइंड है, तो इसका मतलब ये होता है, तो प्लस माइनस वन ही हो सकती है स्लोप। और मैंने बताया भी था टेन थीटा जो होता है उसमें थीटा जीरो से पाई के बीच में होता है। और इक्वेशन ऑफ Straight Line लिखी हुई है मैंने यहाँ पर, जैसे मान लो तुम्हें परपेंडिकुलर दिया हुआ है, ऑरिजिन से एक लाइन पे परपेंडिकुलर डिस्टेंस में पी दी हुई है, और उस लाइन का जो परपेंडिकुलर का लाइन का एंगल है, मतलब जो स्लोप है टेन थीटा, जो उसका अल्फा दिया हुआ है, तो वो अपन वहाँ से लिख सकते हैं इस लाइन की इक्वेशन, इस लाइन की इक्वेशन, इस, इस लाइन की, ये आएगी x cos alpha plus y sine alpha equals to P. Derive भी कर सकते हो, वरना याद कर लोगे तो यहाँ से ही रहेगा ये चीज़, तो यार बहुत काम आती है ये, पता है कुछ कुछ क्वेश्चंस में। Equation of a straight line parallel to a given line, तो यार देखो कभी भी कोई Straight Line दी होगी ना तो उसके लिए सिर्फ उसका कांस्टेंट का टर्म बदलेगा, इन ये दोनों टर्म सेम रहेंगे, क्योंकि यार स्लोप इक्वल रहती है। तो वाई, अब तुम इसको y equal to m x plus c में, y equal to m x plus c में कन्वर्ट करके देख लेना, तो y इक्वल टू क्या आएगा, minus a x minus c, तो अब y इक्वल टू क्या आएगा, minus a by b x minus c by b, तो मतलब कि b और a हमेशा कांस्टेंट ही रहना चाहिए क्योंकि स्लोप इक्वल है, तो माइनस बी बाई ए तो इक्वल ही आएगा ना, बस कांस्टेंट का टर्म बदल जाएगा पैरेलल में। तो कभी वेरीफाई करना हो ना कोई पैरेलल लाइन है तो देख लेना ऐसे। और ऐसे इक्वेशन ऑफ परपेंडिकुलर लाइन, इस परपेंडिकुलर में क्या होता है ना, ए माइनस बी से बदल जाता है और बी, सॉरी सॉरी क्या बोल रहा हूँ, ए बी से बदल जाता है और बी माइनस ए से बदल जाता है, और कांस्टेंट का टर्म भी बदल जाता है। ये भी सेम यही वाले कंसेप्ट से तुम इसमें करके देख लेना, इसकी स्लोप निकाल लेना और फिर यहाँ पर ऐसे सेटिस्फाई करा के देखना, दोनों की माइनस बना दी होगी एम वन एम टू करके। तो distance of point from, distance का फॉर्मूला होता है डायरेक्ट, जैसे एक पॉइंट पी है, एक लाइन तुम्हें दी हुई है, तो डायरेक्टली पी एम जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस, जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होती है वो उसका फॉर्मूला होता है a x one plus b y one plus c upon under root a square plus b square. अब ये तो रट ही लो यार, इसमें क्या ही बताऊँ मैं। Distance between two parallel lines, तो दो पैरेलल लाइन के लिए डिस्टेंस ये होती है, तो मैंने बता ही दिया था कि सिर्फ कांस्टेंट का टर्म बदलता है, तो यहाँ पर जब तुम रखोगे यहाँ पर तो ये क्या आएगा, सी माइनस के हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने वही लिख रखा है c one minus c two. अब जो दो लाइन है मैंने constant c one c two मान रखे हैं, तुम यहाँ सी माइनस के मान सकते हो अगर इस क्वेश्चन से देख रहे हो तो इससे।
और फुट ऑफ परपेंडिकुलर के लिए यार, फुट ऑफ परपेंडिकुलर के लिए एक फॉर्मूला होता है यार, ये रट लो डायरेक्ट, ज़्यादा ध्यान मत दो इस पर, एक्स बहुत मतलब ध्यान दो इस पर, बस फॉर्मूले पे ध्यान दो, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है जेई में 2021 2020 दोनों में आ चुका है भाई डायरेक्ट क्वेश्चन। तो ये फॉर्मूला है X two minus X one upon A equals to Y two minus Y one upon B equals to minus times A X one plus B Y one plus C upon A square plus B square. Ji A square plus B square है भाई, बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं इस डिस्टेंस फॉर्मूले को देख के कि under root A square plus B square है तो यहाँ भी अंडर रूट होगा, बट ऐसा नहीं होता, सिर्फ A square plus B square होता है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। और ऑर्थो सेंटर में, ऑर्थो सेंटर तो तुम्हें पता ही होगा, जितने भी एल्टीट्यूड होते हैं उनका जो कॉमन पॉइंट होता है तो उसको बोलते हैं ऑर्थो सेंटर। लाइक इसमें मैंने बना के रखा रखा है एक ट्रायंगल है ए बी सी, सी से एल्टीट्यूड डाला, बी से एल्टीट्यूड डाला और डी से ए से एल्टीट्यूड डाला है, तो एक पॉइंट मिल रहा है एच, वही होता है अपना ऑर्थो सेंटर। ऑर्थो सेंटर निकालने के लिए सबसे अच्छा तरीका है कि तुम एच को कुछ मान लो और वहाँ पर है ना क्या बोलते हैं, फिर जाला M one M one into M two equals to minus one लगाओ। लाइक मैंने एम ए एच, ये A H into M B C, ये इन दोनों का मैंने स्लोप लिख ली। अब ये देख रहे हो परपेंडिकुलर है लाइन दोनों, तो मतलब इन दोनों का स्लोप का प्रोडक्ट माइनस वन होगा। तो यहाँ से दो तीन इक्वेशन आएंगी, वहाँ से सॉल्व कर लेना और फिर तुम्हारा ऑर्थो सेंटर निकल आएगा। ऑर्थो सेंटर का वाई वन एक्स वन मान रखा है इनने, या अल्फा बीटा मान रहा है शायद, हाँ अल्फा बीटा माना है तो एच का, तो अल्फा बीटा दो इक्वेशन बन जाएंगी, दो दो इक्वेशन अननोन सॉल्व कर लेना। दूसरे इक्वेशन में डायरेक्ट लिख लोगे ना यार, ऐसे ही सी एच लिख लेना इंटू ए बी लिख लेना और एक लिख लेना B H into A C, ऐसे मतलब स्लोप का प्रोडक्ट। अब सर्क्यूम सेंटर तुम्हें पता ही होगा यार, एक ट्रायंगल है उस वो सॉरी एक ट्रायंगल है, उसका एक जो तीनों वर्टेक्स होते हैं उससे सर्क्यूमस्क्राइब जो करता है सर्कल, उसको बोलते हैं सर्क्यूम सेंटर। तो इसमें मैंने मान लिया अल्फा बीटा होगा, तो अपन कैसे लिख सकते हैं, जैसे मान लो ये ऑर्थो सेंटर था, वो सॉरी सर्क्यूम सेंटर था, तो यहाँ से ओ से मैं ए को ज्वाइन करूँगा तो एक रेडियस आएगी इसकी आर, यहाँ से ओ से बी को सेंटर करूँगा तो भी आर, और ये ओ से सी को करूँगा तो भी आर, तो ये मतलब ओ सी, ओ ए और ओ बी तीनों इक्वल है। तो मतलब मैं क्या कर सकता हूँ, O A equals to O B, O B equals to O C, और दो इक्वेशन लिखूंगा, अल्फा बीटा पता ही, और ए बी सी तीनों अपन को पता ही होंगे, क्वेश्चन में दिए ही होंगे, जब भी तो सेंटर सेंटर पूछ रहा है ना वो। तो डायरेक्टली तुम दो इक्वेशन बनेंगी तुम्हारी अल्फा बीटा में और उसको सॉल्व कर लेना है इन दो इक्वेशन से। ये मैंने बता ही दिया कैसे इक्वल होंगे, ठीक है। अब सर्क्यूम सेंटर जो होता है ना, हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बहुत। Circumcentre of a right angle triangle A B C is a mid point of hypotenuse. तो ये राइट एंगल ट्रायंगल होता है ना, उसका जो वो होता है सर्क्यूम सेंटर, वो होता है हाइपोटेनियस का मिड पॉइंट। अब मैं इसका एक्सप्लेनेशन बता देता हूँ। अब तुम इससे सर्कल ड्रॉन करो, मान लो सर्कल ड्रॉ करा तुमने यहाँ से ऐसे सर्कल ड्रॉ करा, अभी क्या आएगा, ये रेडी, ये डायमीटर बन जाएगा उसका, ये डायमीटर बन जाएगा, ठीक है। तो डायमीटर बन गया। अब डायमीटर के एंड पॉइंट जब तुम ज्वाइन करते हो सर्कल के सर्क्यूमफेरेंस पे, तो 90 डिग्री जब बनता है तो वो क्या होता है, उसका डायमीटर होता है। तो मतलब कि अगर मतलब डायमीटर पहले में पता नहीं था उनको डायमीटर, लेकिन जब तुमने ये तीनों पॉइंट जोड़े और 90 डिग्री बन रहा है तो उसका मतलब अपन को पता चल गया कि ये डायमीटर है, और ये डायमीटर है तो पक्का ये क्या बोलते हैं इसका मिड पॉइंट ही होगा, क्या बोलते हैं इसको सर्क्यूम सेंटर। तो ऐसे एक्सप्लेनेशन इसका दे सकते हैं अपन।
अब यार ये इंपॉर्टेंट पहला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैंने पता कैसे याद किया था, ओ जी एच, ओ पता है अपना सर्क्यूम सेंटर, जी अपना सेंट्रोइड, एच अपना ऑर्थो सेंटर। तो अब इसको जो सेंट्रोइड होता है ऑर्थो ऑर्थो सेंटर और सर्क्यूम सेंटर को वन इस टू टू के रेशो में डिवाइड करता है। तो इसको याद करने का तरीका बताता हूँ मैंने क्या किया था। मैंने याद कर लिया था Oggy, Oggy one is to two, Oggy वो ऑगी अंदर कॉकरोचेस आता है ना यार सी एन पे, तो मैंने वैसे याद किया, हंसना मत यार, बट मैंने ऐसे ही याद किया था। तो ऑगी जो होता है ना, Oggy O double G Y, तो अब ओ जी तो याद रह जाएगा आगे का, और वाई के आगे तो मान लो एच है, अब ओ जी तो याद रह जाएगा ना इससे, और वन इस टू टू होता है, मतलब वन टू वन टू बोला करो, वन टू, तो Oggy one two, Oggy one two, तो उससे याद रह जाएगा तुम्हें कि जी इसमें डिवाइड कर रहा है, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट यार, for an equilateral triangle centroid, circumcentre, orthocentre, incentre are the same point. तो इक्विलेटरल ट्रायंगल इक्विलेटरल है तो मतलब कि उसका सब कुछ सिमेट्रिक होगा, तो इसलिए सब सारे पॉइंट उसके सेम ही होंगे, ठीक है। और एक पॉइंट याद रखना, सेंट्रोइड मैंने पहले ही पॉइंट में बता दिया था, पहले जब सेंट्रोइड लिखा था जब भी बता दिया था कि सेंट्रोइड हमेशा इनसाइड लाई करता है, ठीक है, तो वो होता है। और इन सेंटर का तो दिख ही रहा है, इन इन मतलब कि इन सेंटर, इन सेंटर हमेशा ही लाई करता है अंदर, बट सर्क्यूम सेंटर और ऑर्थो सेंटर का अपन नहीं बता सकते, और मतलब बता सकते हैं बट ये देखना पड़ेगा कि कौन सा एक्यूट एंगल है और कौन सा ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल है, तो वो तुम चेक कर लेना, और मैंने लिखा हुआ है पॉइंट, या पढ़ लेना। और अब ये कोसाइन फॉर्मूला ये पता है एस ओ टी इस बार हट गया है तो, बट लेकिन ये फॉर्मूले याद कर लेना यार, जैसे ये वाला फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है होगी। तो कॉस ए अपन कैसे, एक का बता देता हूँ मैं, देखो जैसे कॉस ए लिखना है तुम्हें तो क्या लिखोगे, बगल बगल साइड का स्क्वायर का प्लस और सामने वाले साइड का स्क्वायर का माइनस और अपॉन में बगल बगल साइड का बी सी, मतलब जो इंटू कर दिया अपॉन टू, तो क्या आ जाएगा B square plus C square minus A square upon two B C, मतलब कि बगल वाली साइड का square B square plus C square, सामने वाले का स्क्वायर का माइनस तो माइनस ए स्क्वायर, और बगल बगल वाली साइड का मल्टीप्लाई करना है डिवाइड में और टू भी करना है डिवाइड, तो ऐसे लिख लोगे, ऐसी तुम बी लिख लेना, ऐसी वाले सी लिख लेना, तो तुम्हारा आ जाएगा, ठीक है। अब है ना अपना आया, if the vertices of a triangle are rational point then centroid of a triangle, circumcentre and orthocentre of a triangle also be rational point, but nothing can be said about incentre of the triangle. तो यार ये रेशनल होंगे वो चीज़ लिखी है, ये याद कर लेना, ये तो ऐसा कुछ है नहीं। हाँ सिक्स्थ पॉइंट इंपॉर्टेंट लगा लेना यार, इसको इंपॉर्टेंट लगा लेना, इसको इंपॉर्टेंट। ये पॉइंट कहता है कि अगर तुम्हारा वर्टेक्स ए जो है उससे तुम अगर एक्सटेंड करोगे तो उसके सर्क्यूम सर्कल पे जो पॉइंट मिलेगा तो उसमें ऑर्थो सेंटर जो होगा तुम्हारा मिरर इमेज होगा about the line B C. ये जो बी सी लाइन है ना, इसका ये एच और ये पी, ये एच और पी जो है ना एक दूसरे के मिरर पॉइंट होंगे, मतलब ये बी सी एक तरह से मिरर काम करेगा। और, और मतलब पता चल गया ना अपन को कि सर्क्यूम सर्कल पे आएगा, तो कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है ना सर्क्यूम सर्कल की क्वेश्चन फाइंड करो तो उसमें काम आ जाता है ये।
ठीक है, आ, ये पॉइंट हो गया। अब image of a point about the line, तो यार लाइन के अबाउट इमेज निकालने के लिए एक फॉर्मूला मैंने बताया था ना फुट ऑफ परपेंडिकुलर का, बस वो याद रख लो। उसमें बस माइनस टू, ये माइनस टू आ जाता है बस, ये ये टू पॉइंट ये टू आ जाता है बस, और सब सेम है। ठीक है, तो ट्रैक हो गई इसकी, एक ही फॉर्मूले से दो फॉर्मूले याद हो गए। अब यार तुम्हें फुट ऑफ परपेंडिकुलर का भी चलो यार बता ही देता हूँ यार, अब यार टाइम मिल रहा है तो। अब ये एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू है ना, अब तुम ध्यान से देखो, जब तुम पी से फुट ऑफ परपेंडिकुलर लिखोगे तो यहाँ एक पॉइंट आएगा, ये मैंने दिखाया ये पॉइंट, ठीक है, ये पॉइंट आएगा। अब ये पॉइंट आ गया तुम्हारे पास, तो ये पी वाला और पी डैश वाला इक्वल डिस्टेंस पे होंगे इस पॉइंट से, बिकॉज मिरर है, मिरर में इक्वल डिस्टेंस होंगे, तुमने पढ़ा होगा इस वाला क्या होता है, इक्वल डिस्टेंस पे होते हैं। तो अब जब अगर ये मिड पॉइंट है और ये पॉइंट अपन को पता है, तो ये पॉइंट अपन निकाल नहीं पाएंगे, ये क्या आएगा वो ऐसे x two plus x one by two equals to याला, एक y two plus y one divide by याला। तो वहीं से ये फॉर्मूला आया है, इसलिए टू एक्स्ट्रा आया है यहाँ पर। सोच के देखना इसको, समझ आ जाएगा क्यों बोल रहा हूँ मैं ये। और ये कोई स्टैंडर्ड पॉइंट है, देख लेना इसको, ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ देख लेना उसको एक बार। जैसे कि तुम इमेजिन कराओ कि एक्स टू मतलब जैसे तुमने एक्स इक्वल्स टू वाई के लाइन के अबाउट देख रहे हो तुम, तो फोर्टी फाइव डिग्री एंगल पे है मतलब वो, तो अब तुम जीरो कॉमा वन लिख रहे हो मान लो, तो वो क्या हो जाएगा वन कॉमा जीरो हो जाएगा उसके पॉइंट के अलावा। तो मतलब एक लाइन खींच के देखना उसके परपेंडिकुलर, तो दिख जाएगा तुम्हें, मतलब करके देखना है इसको, समझ जाना। वैसे या तो रट लो या तो इमेजिन कर लो। अब ये पैरेलल टू वाई एक्सिस वगैरह ये सब लिखा हुआ है मैंने। Method to find the equation of two straight line passing through the given point x one y one and intersecting a given line alpha, ये ज़्यादा काम का नहीं है बट ठीक है, ज़्यादा काम का नहीं है ये। हाँ पैरामेट्रिक इक्वेशन ये याद रख लेना। अगर तुम्हारे पास कोई लाइन की इक्वेशन दी है और एक पॉइंट तुम्हें पता है उस लाइन पे, वो तो पता ही होगा, लाइन की इक्वेशन दी है तो बहुत अनगिनत पॉइंट पता है तुम्हें, तो अगर तुम्हें उस पॉइंट से किसी आर डिस्टेंस पे उसी लाइन पे पॉइंट पता करना है तो फॉर्मूला याद कर लो, x minus alpha upon cos theta equal y minus beta upon sine theta equal to plus minus r. आप सोचो प्लस माइनस आर क्यों लिखा है मैंने, अगर तुम ऊपर जा रहे हो मतलब पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहे हो तो प्लस आर लोगे, नीचे जा रहे हो तो माइनस आर लोगे, क्योंकि इस पॉइंट से तुम देखो आर डिस्टेंस पे एक पॉइंट ऊपर होगा एक पॉइंट नीचे होगा। अब तुम्हें डिपेंड करता है कि क्वेश्चन में क्या पूछा है, ऊपर वाला पॉइंट पूछा है या नीचे वाला है, तो इससे दोनों आ जाएंगे। और उसमें अपन को ऐसे बता सकते हैं, अगर ऊपर जा रहे हैं तो मतलब प्लस पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहे हैं तो मतलब कि प्लस आर लिखेंगे, ठीक है। ये मैंने लिख रखा है, ये भी पढ़ लेना।